हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmy Khichdi, मैं हूं रूना आशीष और चलिए हम बात करने वाले हैं तो किसी और को ना चाहे इस गाने के बारे में और उसी का रिव्यु देने के लिए मैं आई हूँ। एच आर यानी कि himeshreshammia melodies इन इस यूट्यूब पर रिलीज किया गया है और अपलोड किया गया है और जो आवाज़ है Arunita कांजीलाल और Nihal Tauro की है। लिखा और म्यूजिक डायरेक्शन दोनों हिमेश जी का है। रिव्यू की शुरुआत करती हूँ। फ्रेंड्स, एक जैसा कि मैंने अपने पुराने आज ही के वीडियो में भी कहा था कि ये गाने जब रिलीज़ हो रहे थे, लॉन्च हो रहे थे, अपलोड किए जा रहे थे, स्ट्रीम हो रहे थे, यानी कि हनुमान चालीसा और तू किसी, उस समय मैं प्रेस मीट में थी superstarsinger2 की, तो इसलिए मैं इतना कंसंट्रेशन लगाकर नहीं देख सकती थी या सुन नहीं सकती थी। रिव्यू के लिए you need some concentration also, so इसलिए मैं अब कर रही हूँ। लेट है लेकिन है ज़रूर मेरी तरफ से। सो फ्रेंड्स, जब ये वाला uh, गाना लॉन्च किया गया या अपलोड हो रहा था, उस समय ना मैं इन चारों पांचों के सामने बैठी हुई थी और किसी ने कहा कि अरुण, Arunita तुम्हारा गाना आ गया होगा। Arunita ने फटाफट अपना फोन लिया और गाना सुना और जो आवाज़ आई मेरे दिल uh, सुनने के बाद मेरे दिल से एक ही आवाज़ आई है, बहुत ही सुंदर आवाज़ और ये गाना हिट होगा, लोगों को पसंद आएगा। ये आवाज़ मेरे दिल से आई। और फिर सर्टेनली उसके बाद थोड़ा सा सुना और फिर देखा Arunita ने कि अरे आसपास इंटरव्यूज के लिए सब जर्नलिस्ट वेट कर रहे हैं, मेरा ऐसा नहीं हो मेरी वजह से कुछ गड़बड़ हो जाए, इसलिए उसने फटाफट अपना मोबाइल साइड में रख दिया और इंटरव्यूज के लिए अपना ध्यान वहां पर डाइवर्ट कर लिया। और तब से मैं ये सोच रही थी मुझे गाना सुनना है, गाना सुनना है, गाना सुनना है। जैसे ही मौका मिला मैंने सुना एंड एज यूजुअल हर बार की तरह Arunita की आवाज परफेक्शनिस्ट वालों की आवाज है। She is perfect, कोई भूल चूक लेनी देनी नहीं होती। Director, I mean music director जो बताएगा बिल्कुल वैसे ही टू द पॉइंट गाने वाली आवाज है। म्यूजिक की मैं बात करूं तो वो जो स्टार्टिंग में और जो एक संतूर जैसा प्ले, प्ले किया जाता है वाद्य, या फिर वो पीछे जो चलते रहने की टक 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 की आवाज आती है, वो आपका ध्यान आकर्षित किए रहती है, बहुत अच्छा लगता है। Arunita की बात हो गई, म्यूजिक डायरेक्टर की बात हो गई और अब बात होने वाली है निहाल की। निहाल की आवाज के कैरेक्टर है, मैं हमेशा कहती हूँ बड़ी मखमली सी आवाज है उसकी। होता क्या है जब भी कोई वर्ड या कोई लाइन निहाल गाता है तब ऐसा लगता है कि वो पीछे से ना शर्मा रहा होगा या मुस्कुराते हुए ये गाना गा रहा होगा या एकदम थोड़ा सा झेपते हुए प्यार भरा गाना गा रहा होगा। तो जब भी निहाल ये गाना गाता है अचानक से वो सब विजुअल्स सामने याद आ जाते हैं कि अच्छा ये चल रहा होगा निहाल का, और फिर वो गाना और इंटरेस्टिंग लगने लग जाता है। ऐसे में इन दोनों का कॉम्बिनेशन लाया गया है।
Arunita का और निहाल का, जो कि एक बहुत नया कॉन्सेप्ट लगा मुझे। पूरे गाने में अगर देखा जाए तो बहुत सुंदर ये लगा कि इन दोनों की आवाज का कॉम्बिनेशन एकदम ब्यूटीफुल है, एकदम परफेक्ट है और एकदम सॉलिड सा है। सो, गाना अच्छा लगना ही है। पूरा गाना सुनने के बाद मुझे पता है क्या लग रहा था, अगर बॉलीवुड वाले इन सिंगर्स को इस फिल्म में लेना चाहें, अभी की फिल्म में लेना चाहे अभी ले लो, दूसरी फिल्म में लेना चाहे नेक्स्ट तब ले लो, उसके बाद की फिल्म में लेना चाहे तो तब ले लो, लेकिन लो जरूर, क्योंकि इतनी फ्रेशनेस, इतनी मिठास, इतनी परफेक्शन और इतना अपनापन, गाने के लिए जो अपनापन हो जाता है वो इन दिनों में किसी किसी भी म्यूजिक वाले किसी सिंगर के साथ हो जाएगा ऐसा मुझे दिखाई नहीं देता और लगता भी नहीं है। गाना बहुत अच्छा है, बहुत जल्द इन लोगों के पास खूब सारे ऑफर्स आ जाएं, एटलीस्ट मैं तो यही दुआ करती हूँ। बड़े ही टैलेंटेड सिंगर्स हैं सबके सब। ये मेरी सोच है, अब आप अपनी बात बताइए, आपको ये गाना कैसा लगा लिख कर बताइए। जय हिंद।